नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं फरवरी महीने के राशिफल की और Mithun Lagna की। सबसे पहले शुरुआत करते हैं ग्रह गोचर से। बुध जो एक फरवरी से 20 फरवरी तक मकर राशि में रहेंगे, 20 फरवरी से 6 मार्च तक कुंभ राशि के अंदर रहेंगे। शुक्र जो है वो 12 फरवरी से मकर राशि के अंदर प्रवेश करने जा रहे हैं। सूर्य 13 फरवरी को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और मंगल 5 फरवरी को मकर राशि के अंदर प्रवेश करने जा रहे हैं। इस प्रकार से ग्रह गोचर है। Mithun Lagna और लग्न का स्वामी बनता है बुध, और बुध जो है वो फर्स्ट फरवरी से यानी कि एक फरवरी से आपके अष्टम भाव में है 20 दिनों के लिए। उसके बाद 20 फरवरी को वो कुंभ राशि में आएंगे जो आपके नाइन्थ हाउस के अंदर है। देखिए, ये महीना ऐसा है कि लग्नेश का अष्टम भाव में जाना और मोस्ट ऑफ the time मंगल के साथ युति रहेगी, तो ये महीना थोड़ा सा अग्रेशन से भरा हुआ है। मुझे लगता है कि इस महीने में बहुत बड़े डिसीजंस आप लेने में एक असमंजस की परिस्थिति रहेगी, एक दुविधा में रहेंगे। वो कहते हैं ना कि इंसान का दिमाग कुछ कहता है, उसका दिल कुछ कहता है, इस प्रकार की डिफरेंट परिस्थिति रहेगी और निर्णय अनिर्णय की परिस्थिति में रहेंगे। यहाँ इस महीने रिलेशनशिप भी काफी हद तक आपके मन के अंदर हावी रहेगा और मुझे लगता है कि आ, कहीं पर भी आप वर्क प्रोसेस में है या कहीं पर भी जॉब के अंदर भी हैं तो डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ेगा। और ये महीने में मुझे लगता है किसी भी विवाद से आपको दूर रहना चाहिए। कोई भी जॉब के परिवर्तन के लिए कोशिश कर रहे हैं तो इस महीने मुझे लगता है कि रिजल्ट्स बहुत पॉजिटिव नहीं है, तो आपको जो भी है जहां पर भी है वहां स्थित होकर कार्य कीजिए। जो लोग जॉबलेस है उनको कॉम्प्रोमाइजिंग अप्रोच के साथ जॉब मिलने की संभावनाएं हैं, वो भी 20 तारीख के बाद, बट कुछ कॉम्प्रोमाइजेस के साथ, यानी कि हंड्रेड परसेंट आपके हिसाब से चीजें नहीं होंगी। द्वितीय भाव की बात करते हैं। द्वितीय स्थान पर मंगल का दृष्टि संबंध है, बुध का भी है और सूर्य का भी है तेरह तारीख तक। फिर शुक्र का दृष्टि संबंध बनेगा बारह तारीख के बाद। तो ये जो परिस्थिति सेकंड हाउस को देखती है तो मुझे लगता है परिवार के अंदर थोड़ा सा माहौल आ, कहते हैं ना कि डिस्प्यूट का होगा, झगड़े का होगा। यहाँ पर छोटी छोटी चीजों में विवादित परिस्थिति रहेगी और फैमिली के अंदर वो शांति आप महसूस नहीं कर पाएंगे। तो इस वजह से कोई भी विवाद होता है उसमें आपको पड़ने से बचना चाहिए, बहुत पीसफुल होकर कार्य कीजिए। मुझे लगता है कि यहाँ आप किसी भी प्रकार के क्लैश में, किसी भी प्रकार के झगड़े में पड़ते हैं तो आपके लिए नुकसानकारक परिस्थिति रहेगी। यहाँ पर आपके शब्दों को गलत समझा जा सकता है।
यहाँ सेविंग्स की बात की, की जाए तो इस महीने मुझे लगता है खर्च थोड़ा सा आपके ऊपर हावी होता हुआ नजर आता है, तो खर्चों पर नियंत्रण रखिएगा। तृतीय भाव की बात करते हैं। तृतीय सूर्य बनकर अष्टम भाव में और फिर नवम भाव के अंदर है। भाई बहनों के साथ आपके संबंधों में मुझे लगता है एक विचार मतभेद रहेगा, तो कोई भी प्रकार का नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इस महीने आपको रुक जाना चाहिए। अगर बहुत ही जरूरी हो तो मुझे लगता है कि सूर्य के परिवर्तन के बाद इस प्रकार के निर्णय ले सकते हैं, मगर वहां पर भी फैमिली बिजनेस के अंदर आप ज्वाइंट में अगर हैं तो वहां पर विवाद होने की संभावनाएं बनती है। अगर आ, भाई बहनों के साथ कोई संबंध खराब है तो वहां पर विवाद बढ़ सकता है। तो तेरह तारीख के बाद सूर्य शनि का जो आ, साथ में आ, जो भी योग बन रहा है तो इसमें आ, ये योग की वजह से कोई विचार मतभेद या क्लैश होने की संभावनाएं हो सकती है, तो आप बहुत ही शांति से कार्य कीजिएगा। यहाँ पर एक चीज जरूर कहूंगी कि बहुत जरूरी ना हो तो जॉब में किसी भी परिवर्तन से इस महीने आपको बचना चाहिए। और अगर बहुत ही जरूरी हो, जो लोग जॉबलेस हैं उनके लिए कहा जाए तो 20 तारीख के बाद चीजें आपके लिए फेवरेबल होगी। चतुर्थ भाव की बात करते हैं। चतुर्थेश बुध बनकर अष्टम भाव में है। प्रॉपर्टी संबंधित कार्य की बात की जाए तो देखिए, प्रॉपर्टी संबंधित कार्य के अंदर मुझे लगता है अगर कोई हेरिडिटी की प्रॉपर्टी है या कोई इस प्रकार का कोई विवाद चल रहा है तो वहां पर मुझे लगता है 20 तारीख के बाद का जो समय है, जो फरवरी महीने के अंदर अगर प्रॉपर्टी से संबंधित कोई विवाद है तो उसमें जल्दबाजी आपको नहीं दिखानी चाहिए। मुझे लगता है इस महीने आपको बहुत शांति से परिस्थितियों को हैंडल करना होगा। मन के अंदर थोड़ा अग्रेशन भी रहेगा, ये मन की अवस्था होता है चतुर्थ भाव। मदरलैंड से या माता के साथ थोड़ा सा डिटैचमेंट आ सकता है और मुझे लगता है आपको माता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखने की जरूरत है। इस महीने बहुत फेवरेबल परिस्थितियां नहीं है। ये एक हमारे होम टाउन से, हमारे परिवार से थोड़ा सा डिटैचमेंट सा आ जाता है, अपने घर से एक डिटैचमेंट सा आ जाता है, एक लोनलीनेस, इंसान एकांत में रहना पसंद करता है। इस प्रकार की परिस्थितियां आपको परेशान कर सकती है, मगर मुझे लगता है शांति से आप निर्णय लीजिएगा। जहां पर आपको लगे जवाब नहीं देना है तो आप शांत रहिएगा, मगर बहुत ज्यादा रिएक्टिव होने में आपको नुकसान होगा। पंचम भाव की बात करते हैं। पंचमेश शुक्र बनकर सप्तम भाव में है और बाद में अष्टम भाव में, तो रिलेशनशिप को आप अगर नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो ये समय बहुत अच्छा है। पर मुझे लगता है कुछ रिलेशनशिप जहां पर आप किसी से मैरिज करना चाहते हैं तो इस तरह की संभावनाओं को आप थोड़ा सा हिडन रिलेशनशिप को भी आप डेवलप करेंगे।
जो भी लोग एजुकेशन के अंदर हैं तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा पढ़ाई के अंदर भी भटकाव की परिस्थिति है। और एक चीज जरूर कहूंगी कि जो भी लोग रिसर्च या मेडिकल के अंदर हैं, मेडिसिन के छात्र हैं, जो डिजाइनिंग क्षेत्र के छात्र हैं या कोई भी प्रकार का मैनेजमेंट स्टूडेंट है, इंजीनियरिंग स्टूडेंट है, तो रिसर्च का काम करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी परिस्थिति है। यहाँ पर एक चीज जरूर कहूंगी कि स्टूडेंट्स की लाइफ में भी रिलेशनशिप की वजह से थोड़ा सा भटकाव होता हुआ मुझे नजर आता है, तो ऐसी परिस्थितियों से दूर रहिएगा। यहाँ पर कोई भी प्रकार का आप एक तरह से कहा जाए, क्योंकि शुक्र आपका ट्वेल्थ हाउस का भी स्वामी और पंचम भाव के भी स्वामी है, तो विदेश के लिए अगर पढ़ाई करने के लिए कोशिश कर रहे हैं तो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत फायदेकारक परिस्थिति है और अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। यहाँ पर एक चीज जरूर कहूंगी कि शेयर मार्केट की बात की जाए तो शेयर मार्केट में बहुत ही कंट्रोल के साथ, और आई थिंक आप जो भी 12 तारीख के बाद जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं वो कैलकुलेटिव अप्रोच के साथ करेंगे तो वहां पर आपको अनएक्सपेक्टेड गेन होते हुए मुझे नजर आते हैं। अष्टम सिक्स्थ हाउस की बात करते हैं। सिक्स्थ लॉर्ड जो है मंगल बनकर आपके अष्टम भाव में है, तो ये यूरिन संबंधित समस्या है, ब्लड प्रेशर से संबंधित समस्या, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स, अगर इस तरह की कोई समस्या है तो इस महीने मुझे लगता है स्वास्थ्य को बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि शुरू के 20 दिन का समय और स्पेशली जो 5 तारीख से 20 तारीख तक का समय अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखने की जरूरत है। स्वास्थ्य को अवॉइड मत कीजिए, यहाँ पर मानसिक परेशानियां भी होती हुई मुझे नजर आती है। तो ये महीने में क्योंकि अष्टम भाव काफी हद तक एक्टिवेटेड और सिक्स्थ लॉर्ड भी अष्टम भाव में है, तो आ, मुझे लगता है कि जब तक मंगल की अवस्था यहाँ पर है तो आप अपने स्वास्थ्य संबंधित चीजों को आप लाइटली मत लीजिए, प्रॉपर ट्रीटमेंट की तरफ जाइए। और मुझे लगता है ये महीना अपने हेल्थ को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी दीजिएगा, क्योंकि स्वास्थ्य के कारण आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है, मानसिक दबाव के कारण प्रॉब्लम्स हो सकती है। कोई भी लोन की परिस्थितियां हैं उसको कंप्लीटली अवॉइड कीजिए। मुझे लगता है यहाँ पर बहुत फायदेकारक परिस्थिति नहीं है, बहुत बड़े लोन्स लेने से आपको बचना चाहिए। ये महीना किसी भी प्रकार के विवाद में पड़ने से बचना चाहिए। देखिए बहुत फेवरेबल परिस्थितियां नहीं है और अष्टम भाव काफी हद तक एक्टिवेट है, तो इस वजह से कोई भी प्रकार का रिस्क उठाने से बचना है, कोई बहुत बड़ा लोन लेने से बचना है, ना परिवार में किसी के ऊपर आप क्लैश में पड़ते हैं तो वहां पर भी आपको प्रॉब्लम्स आएगी, तो हो सके वहां तक ये महीना बहुत संभल के चलने का है।
सेवेंथ हाउस की बात करते हैं, सप्तमेश गुरु बनकर आपके इलेवेंथ हाउस में और शुक्र यहाँ पर बारह दिन तक है। तो ये एक परिस्थिति जिसकी मैरिज नहीं हुई है तो उनके लिए मैरिज फाइनलाइज होने की प्रोसेस हो सकती है। और ये महीना डेफिनेटली शादी के लिए बहुत अच्छा है। जो लोग मैरिज करना चाहते हैं, मैरिज फाइनलाइज होने की परिस्थितियां यहाँ पर नजर आती है। और मुझे लगता है कि शुरू के बारह दिन आपके लिए बहुत अच्छे प्रपोजल्स भी रहेंगे। लव मैरिज की तरफ जाना चाहते हैं, कुछ रिलेशनशिप आपका ऐसा हो सकता है जहां पर आपका मन हो कि आप शादी करना चाहते हैं, तो वहां पर आपकी बात आगे बढ़ती हुई मुझे नजर आती है। यहाँ डेफिनेटली अनमैरिड लोगों के लिए एक बहुत अच्छी संभावनाएं है। जो ऑलरेडी पार्टनरशिप में है तो अपनी पति पत्नी मिलकर कोई पार्टनरशिप का काम करते हैं तो वहां पर सफलता के योग है। यहाँ गृहस्थ जीवन के अंदर पहले से काफी हद तक सुधार होगा और ये एक बहुत अच्छी परिस्थिति है आपके लिए। ये एक चीज जरूर कहूंगी कि यहाँ पर गुरु के कारण आपके मैरिड लाइफ के अंदर बेटरमेंट आएगा। एक अनमैरिड जो लोग हैं उनके लिए लव मैरिज के चांसेस बहुत ज्यादा है। अष्टम भाव की बात करते हैं, अष्टमेश शनि बनकर नवम भाव में है तो रिसर्च ओरिएंटेड चीजों में आपको डेफिनेटली बहुत लाभ है। यहाँ पर अष्टम भाव जिस प्रकार से है तो जो लोग इंजीनियरिंग के छात्र हैं और जो मेडिकल के छात्र हैं उनके लिए बहुत अच्छी संभावना है। और मुझे लगता है कि ये महीना विदेश पढ़ाई करने वालों के लिए बहुत अच्छी संभावनाएं लेकर आया है। मगर डिसीजन मेकिंग थोड़ा सा आपका वीक रहेगा। आप डिसीजन ले ना ले, इस प्रकार संबंध के अंदर भी आप चीजों को छुपा कर रखेंगे, रिलेशनशिप को छुपा कर रखेंगे, तो ये छुपी हुई रिलेशनशिप को आप क्लियर, आप एक निर्णय लिया जाए, इसमें आगे बढ़ा जाए ना बढ़ा जाए, इस प्रकार की परिस्थितियां रहेगी। तो ये महीना मुझे लगता है आप थोड़ा रिलेशनशिप की तरफ ज्यादा हावी होता हुआ मुझे नजर आता है, जहां संबंधों को लेकर कुछ हिडन रिलेशंस भी आपके डेवलप हो रहे हैं, मगर आप वो बाहर किसी के साथ शेयर नहीं कर पाते, तो इस प्रकार की परिस्थिति रहेगी। नवम भाव की बात करते हैं, नवम भाव में शनि स्वगृही अवस्था में है और सूर्य यहाँ पर है तेरह तारीख के बाद, तो पिता के साथ भी तेरह तारीख के बाद विवाद की संभावना है। पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखने की जरूरत रहेगी तेरह तारीख के बाद। यहाँ पर एक चीज जरूर कहूंगी कि आध्यात्मिक चिंतन में बहुत बढ़ोतरी, आपका स्पिरिचुअल डेवलपमेंट बहुत अच्छा है। जो लोग मास्टर्स करना चाहते हैं और स्पेशली लॉ के अंदर, कायदे कानून की जो लोग पढ़ाई करना चाहते हैं, जो आईटी क्षेत्र के अंदर या मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर आप मास्टर्स करना चाहते हैं, तो 20 तारीख के बाद पूरा ही महीना जो भी 9 दिन का समय है वो आपके लिए बहुत बेहतर समय कहूंगी मैं। यहाँ पर आध्यात्मिकता में बढ़ोतरी है, कुछ प्योरिटी की तरफ, कुछ कहते हैं ना कि दान की तरफ आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, आपका इंटरेस्ट ईश्वर के प्रति काफी स्ट्रांग होता मुझे नजर आता है।
दशम भाव की बात करते हैं, दशमेश जो है ग्यारहवें स्थान पे और राहु दशम भाव में है। देखिए, कार्यस्थल पे बहुत अच्छी संभावना है आपके लिए, बहुत अच्छी संभावना है, राहु खोल भी रहा है, मगर आसपास के लोगों के अंदर अगर जॉब कर रहे हैं तो वहां पर भी आ, कहते हैं ना कि काफी मैनिपुलेशन होगी, काफी षड्यंत्र टाइप की परिस्थितियां होंगी, मगर आप अपने कार्य को पकड़ के रखिए और इस महीने किसी भी विवाद में मत पड़िएगा। बाकी राहु की वजह से टेक्निकल क्षेत्र वाले, जो मेडिकल क्षेत्र के अंदर हैं, जो आईटी क्षेत्र में है, उन सभी के लिए बहुत अच्छी संभावना है। आपके काम में काफी मजबूती आएगी, आपके रिसर्च में काफी मजबूती आएगी, मगर किसी के आसपास के लोगों के षड्यंत्र में मत फंसिएगा, किसी पर विश्वास नहीं करना, किसी के विवाद में नहीं पड़ना। आप किसी थर्ड पर्सन के विवाद को भी आप बीच में कहीं पर भी बोलना भी मत। मेरे हिसाब से आप अपने काम को पकड़ के चलिए, उसको बेहतर बनाइए, तो ये महीना आपको राहु के कारण बहुत सारी संभावनाएं, टेक्निकली काफी परफेक्शन आप लेकर आएंगे आपके अंदर। इलेवेंथ हाउस की बात करते हैं, इलेवेंथ लॉर्ड अष्टम भाव में है, तो ये भी एक रिलेशनशिप के अंदर एक घबराहट देते हैं, हिडन रिलेशनशिप डेवलप करवाते हैं। और यहाँ पर गुरु के कारण मेडिकल के छात्रों के लिए बहुत अच्छा है, जो भी डॉक्टर में है, नर्स में है, उन लोगों को बहुत फायदा, और जो दवाइयों के बिजनेस में है उनको बहुत ही अल्टीमेटली बहुत अच्छा फायदा रहेगा। यहाँ पर आपका कहते हैं ना कि चीजों में काफी हद तक आप आ, कहते हैं ना कि ये एक अनएक्सपेक्टेड गेन की बात है, तो कभी-कभी इन चीजों में काफी अनएक्सपेक्टेड गेन भी होता है। और मंगल का जो उच्च दृष्टि संबंध है, आपके कॉन्टेक्ट्स काफी बढ़ेंगे, कॉन्टेक्ट से आपको काफी फायदा होगा। यहाँ पर एक चीज जरूर कहूंगी कि गुरु अगर किसी भी प्रकार के भाई बहनों के साथ संबंधों में कोई भी विवाद है तो उसमें आपको उसको आप क्लियर कर पाएंगे कि चीजें क्यों हुई है, किस प्रकार से हुई है। तो गुरु के द्वारा आपको इस चीज का मार्गदर्शन मिलेगा कि कौन सही है कौन गलत है, तो आप संबंधों को समझ भी पाएंगे। मगर ये समय के अंदर कोई डिसीजन लेना आपके लिए थोड़ा सा समय मुश्किल रहेगा। यहाँ डेफिनेटली जो लोग एजुकेशन सेक्टर के साथ जुड़े हुए हैं, जो पढ़ाई करना चाहते हैं और जो टीचिंग क्षेत्र में भी हैं, उनको काफी अच्छी फायदे की परिस्थिति है। ट्वेल्थ हाउस की बात करते हैं, ट्वेल्थ लॉर्ड शुक्र बनकर पहले तो आपके सप्तम भाव में, फिर अष्टम भाव में। तो ये एक ऐसी चीज है कि जो लीगली कोई अगर डाइवोर्स केस चल रहा है तो वहां पर आपको शुरू के बारह दिन विवादित परिस्थिति रहेगी। अगर डाइवोर्स का कोई केस चल रहा है या कोई भी लीगल मैटर में आप फंसे हुए हैं तो इस महीने मुझे लगता है विवादित अवस्था रहेगी। तो उन चीजों में अपने वाणी को बहुत संयम रखना है, आपको यहाँ खर्चों पर भी नियंत्रण रखना है। बाकी फॉरेन लैंड से, एजुकेशन से रिलेटेड अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश में कहीं भी आप अच्छा कोई कार्य करना चाहते हैं विदेश से संबंधित, तो वहां पर आपको 12 तारीख के बाद की संभावनाएं बहुत अच्छी हैं। जहां फॉरेन लैंड्स में अगर जाना चाहते हैं तो ये समय आपकी फाइल क्लियर होने के लिए बहुत अच्छी है। मगर लीगल मैटर में कोर्ट केस के अंदर कोई भी विवाद चल रहा है तो फिर आपको 12 तारीख के बाद बहुत संभावनाएं है कि कोई भी क्लैश में नहीं पड़ना है, तो ही आपके लिए बेटर रहेगा। आप शांति से चीजों को सॉर्ट आउट कीजिएगा। जो भी परिस्थिति है मैंने आपके सामने रख दी है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।